जहां एक तरफ सरकार किसानों के लिए नितनईने योजनाय चलाती है ताकि किसी भी परकार किस मस्याओं का सामना किसानों को ना करना पड़े लेकिन मध्य परदेश की किसानों के साथ लगातार धोखा हो रहा है मामला मद्धे परदेश का है जहां ग्राम जाजम खेडी के किसानों ने आदिम जाती सेवा सहिकारी समेती बालिपूर से निम कोटे उजवला यूरिया खाद खरीदा जिसमें खाद के बेक में से कंकर पथर निकल रहे हैं जिसकी शिकायत किसानों ने क्रिशी विभाग के जार दिन पुर्भी एक श्रीराम फर्टिलाइजर एंड केमिकल के महावीरा सूपर खाद के बैग में से एक से दो किलो खाद कम निकला जिसकी किसानों ने क्रिशी विभाग के अधिकारे को शिकायत की थी वह अधिकारे जोरा कंपनी के खिलाफ मनावर थाने में एफ आया जाएगों को खोला गया तो उसमें कंकर पत्थर निकले जिसका सैंपल लेकर मोका पंचनामा बनाकर वरिश्ट अधिकारे को भेजा गया महीं अधिकारी ने बताया कि विरिश्ट अधिकारे द्वारा जो भी आदेश दिया जाएगा उस हिसाब से खाद कंपनी के खिलाफ कारेवाई की जाएगी आदिम जाती सेवा समीती बालिपूर का ये पुरा मामला है इस नाम बता दे किस पत्त अधिया है अधिया जो गुरिया खाद के अंदर पत्तर कंकर निकल जाएगा नाम लाए किस पत्त है और यहां पर पुरंत अपने सोसाइटी मुपस्तित होकर गोडाउन का इसमें बोरी का निरिक्षन करके उसका नमूना लिया हूँ अभी उसमें कुछ मिलावट है मिट्टी है कंकर भी है उसमें इसका नमूना भेज रहे हैं और उसका गुण जाच होगा उसमें जो 46 पर्सन नाइट्रोजन होना चाहिए वह हेक नहीं है और इसकी रिपोर्ट आने पर जो भी हम एफ्चियो के ताथ कारवाई करूंगा में इस पर नाम बता दे भाना लाल चुए यह जो अब यूरिया खाद लाए क्या है क्या मामला इसमें बाली पुर्टी से यूरिया खाद श्वाल इसमें ये कंकर पत्तर निकल रहे है कम से अदय किलो इत्ते कंकर पत्तर निकल रहे हैं है और हर थेली में निकलिया तो इसकी इसकाद किसानों को दिया जा रहा है फ़्लम की Śान क्या करेख उप सब् circelen और क्या करें इसकी जाएगी यह साखात क्यों दीदिया जा रहा है जब निम्पोर्टेट यूरिया आ रहा है तो क्या मतलब किसान के से लेगा